omshanti. 12 नवंबर की ईश्वर में आप सबका स्वागत है। हमारे अंदर जो अवगुण हैं उनको हमें दान करना है, उनको हमें छोड़ना है, लेकिन ये मुश्किल क्यों पड़ जाता है, आज हम इसका एक कारण ढूंढेंगे और पता करेंगे जो कि इस वरदान में है। तो परमात्मा हमें कहते हैं कि दिव्य गुणों के आह्वान द्वारा सर्व अवगुणों की आहुति देने वाले सन्तुष्ट आत्मा भवा। ये आपको शब्द पकड़ना पड़ेगा, संतुष्टता। जैसे दीपावली पर विशेष सफाई और कमाई का ध्यान रखते हैं, घर की पूरी सफाई रखते हैं, लक्ष्मी जी का आह्वान करते हैं, कहते हैं कि धन आए हमारे जीवन में क्योंकि हमने सफाई कर ली है सब सब चीज़ों की। और फिर बिजनेसमैन जो होते हैं वो दुकानें खोल के रखते हैं, सजा के रखते हैं ताकि बिजनेस हो उनका, राइट। और अगर जहाँ पे शेयर मार्केट है तो उस दिन आपका दीपावली के दिन पे आपका दीपावली के एक घंटे के लिए दुकान भी खुली होती है शेयर मार्केट की, उसमें भी आप कमा सकते हैं। तो परमात्मा कहते हैं कि ध्यान यहाँ पे जाता है, किन चीज़ों पर, सफाई पे जाता है और कमाई पर जाता है। ऐसे आप भी सब प्रकार की सफाई और कमाई का लक्ष्य रख सन्तुष्ट आत्मा बनो। दुनियावी तरीके से संतुष्ट होना, और परमात्मा कहते हैं कि सफाई और कमाई, अब ये दो शब्द जो है इनको हम spirituality में अंडरस्टैंड करेंगे। आध्यात्मिकता में कहते हैं संतुष्टता द्वारा ही सर्व दिव्य गुणों का आह्वान कर सकेंगे, फिर अवगुणों की आहुति स्वतः हो जाएगी। तो संतुष्टता द्वारा ही सर्व दिव्य गुणों का आह्वान कर सकेंगे। अगर संतुष्ट नहीं है हमें तो हमें किसी न किसी चीज़ का लोभ, किसी न किसी चीज़ या किसी व्यक्ति के साथ में हमें ईर्ष्या, या किसी के साथ में हमें नफ़रत, किसी ने हमारे अड़चन डाली तो उसके साथ में नफ़रत हो जाएगी। अगर हम संतुष्ट नहीं हैं तो कुछ लोग सोचते हैं कि संतुष्टता मतलब कुछ करना ही नहीं है, अब हम बैठ गए, बस जितना है उतना काफ़ी है। नहीं, संतुष्टता का वो मतलब नहीं है। संतुष्ट मतलब कि अभी जितना है उसमें हम संतुष्ट हैं, आगे के जो हम प्लान्स बना रहे हैं वो ठीक है, उसमें अगर कोई अड़चन डालता है तो हम अभी क्योंकि संतुष्ट हैं तो आगे जो हमारे जीवन में अड़चन डाल रहा है उसके साथ में हमारी कोई नफरत नहीं है, किसी के साथ में हमें कोई घृणा नहीं है, कुछ नहीं है हमारा उनके साथ में, इम्प्योर। यह है सफाई, बिल्कुल क्लीनलीनेस। लेकिन अगर संतुष्टता नहीं है तो फिर हम बदला लेने की भावना, किसी के प्रति अशुभ विचार, किसी से नफरत रखना, ये सारी चीज़ें हमारे जीवन में आ जाती हैं। तो परमात्मा कहते हैं फिर आगे, संतुष्टता द्वारा ही सर्व दिव्य गुणों का आह्वान कर सकेंगे। अगर हम संतुष्ट हैं तो हमें किसी के प्रति कोई नेगेटिव फीलिंग नहीं, हम सबको दुआएं देंगे, सबका भला सोचेंगे, सबके प्रति हमारी भावना प्योर होगी, क्योंकि हम अभी के अभी संतुष्ट हैं। आगे के जो प्लान्स बन रहे हैं उसमें अगर कोई अड़चन भी डाल रहा है, कोई कारण से अगर वो नहीं भी बढ़ पा रही हैं आगे चीज़ें, नो प्रॉब्लम।
और फिर अवगुणों की आहुति स्वतः हो जाएगी। अंदर जो कमजोरियाँ, कमियाँ, निर्बलता, कभी कभी हम निर्बल फील करते हैं, अरे ये क्या हो गया, अरे ये कैसे हो गया, अरे क्यों हो गया, कोमलता रही हुई है। कोमलता का मतलब है कि किसी ने कुछ कह दिया और हम उस समय हम बिल्कुल मुरझा गए, कोमल एकदम ही कोमलता रही हुई है, उन्हें समाप्त कर अब नया खाता शुरू करो। और ये सारी चीज़ें जो भी हैं, कमज़ोरियाँ हों, कमियाँ हों, निर्बलता हो, कोमलता हो, ये सब कुछ असंतुष्टता से निकलती हैं। मतलब कि बीज है असंतुष्टता। तो निर्बलता, असंतुष्ट अगर हम हैं और हम कुछ कार्य करने अगले बढ़ते हैं और कोई अगर अड़चन आती है तो हम अपने आप को निर्बल पाते हैं या हम अपने आप को कोमल पाते हैं। किसी ने कुछ कह दिया तो हम घबरा गए बिल्कुल। तो ये सारी जो कमियां हैं, कमज़ोरियां हैं, परमात्मा कहते हैं ये सब कुछ कनेक्टेड है हमारी असंतुष्टता से। तो चेक करें इस समय हम कितना अपने जीवन में, अपने साथ में इस समय तक कितना ग्रेटफुल है और कितना संतुष्ट है, क्योंकि संतुष्टता और साथ साथ जो हम कहते हैं धन्यवाद करते हैं परमात्मा को, ग्रेटफुलनेस जो है हमारी, ये दोनों चीज़ें साथ साथ चलती हैं। अगर हम ग्रेटफुल नहीं हैं तो हम संतुष्ट नहीं हैं, अगर हम संतुष्ट नहीं हैं तो हम ग्रेटफुल नहीं हैं। उन्हें समाप्त कर अब नया खाता शुरू करो और नए संस्कारों के नए वस्त्र धारण कर सच्ची दीपावली मनाओ। नया खाता शुरू करो, इन गुणों को भरते हुए अपने जीवन में। दुनिया वाले जो चीज़ें भरते हैं, धन संपत्ति भरते हैं, परमात्मा कहते हैं वो अल्पकाल के लिए है, लेकिन आप जो भरोगे अपने जीवन में वो है सदा काल के लिए, भविष्य के कई जन्मों तक वो चलने वाला। खाता शुरू करो और नए संस्कारों के नए वस्त्र धारण कर। दुनिया वाले एक दिन के लिए नए कपड़े पहनते हैं, परमात्मा कहते हैं संस्कारों के, आदतों के नए वस्त्र धारण कर सच्ची दीपावली मनाओ। तो सच्ची दीपावली का मतलब क्या है, आज पूरा परमात्मा ने खुलासा कर दिया हमारे सामने, और इसकी गहराई को हम समझते हैं brahmakumaris इसमें जब हम सात दिन का कोर्स करते हैं। आप भी आइए, इसका लाभ लीजिए। omshanti इसके साथ।